हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं एक कंपाउंड ले रहा हूँ, ionic compound that is aluminium chloride, that is aluminium chloride, और उसका electron dot structure draw करके आपको दिखाने वाला हूँ। ध्यान से देखिए, अगर Aluminium chloride का फॉर्मूला मैं देखूँ तो वो क्या हो जाएगा, A L C L three. क्यों? क्योंकि एल्यूमिनियम की वैलेंसी क्या होती है 3 और क्लोरीन की वैलेंसी क्या होती है 1। इस तरह से जो फॉर्मूला हमारा डेवलप होगा वो क्या होगा, A L C L three. अब देखिए एल्यूमिनियम का जो है एटॉमिक नंबर वो कितना होता है 13, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा 2 8 3। और क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है 17, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा 2 8 7। आई बात समझ में? मैंने इससे पहले वाली वीडियो में ही बताया था जिसके लास्ट में 1 इलेक्ट्रॉन हो या फिर 2 हो या फिर 3 इलेक्ट्रॉन हो, वो जो एलिमेंट है, वो जो एटम है, वो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, लूज करेगा, ताकि उसका जो ऑक्टेट है वो पूरा हो जाए। Every atom wants to have 8 electron in their outermost shell. इस कारण से ये जो एल्यूमिनियम है it will lose 3 electron, और जो क्लोरीन है ये क्या करेगा, इसके लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं 7, तो अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए ये 1 इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। आपको याद क्या रखना है, जिसके लास्ट में 5 रहे या फिर 6 रहे या फिर 7 इलेक्ट्रॉन रहे, वो जो एलिमेंट है वो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, गेन करता है। इस तरह से इसके लास्ट में 7 इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या करेगा, अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए 1 इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। अब देखिए, अब इसका जो है मैं आयन बना रहा हूं, तो एल्यूमिनियम will lose 3 electron और इस कारण से एल्यूमिनियम का केटायन बन जाएगा। क्या हो जाएगा, ए एल प्लस थ्री। जितना भी इलेक्ट्रॉन ये लूज करेगा ना, उतना ही यहाँ पर प्लस चार्ज डेवलप हो जाएगा। इसके लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है 7, ये क्या करेगा, 1 इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, जिस कारण से चार्ज क्या बन जाएगा, सी एल माइनस। ये क्या है, क्लोरीन का एनायन। क्लोरीन का एनायन जब भी नेगेटिव चार्ज हो तो उसको हम कहते हैं एनायन, और जब भी पॉजिटिव चार्ज हो तो उसको हम क्या कहते हैं, केटायन। अब आपको ये वाला जो पार्ट है ना, ये यहां से यहां तक नहीं देखना है, आपको दोबारा देखना है क्या, Aluminium chloride का फॉर्मूला। इसका फॉर्मूला क्या है, A L C L three. अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछूं A L C L three में एल्यूमिनियम के कितने एटम है, तो आपका आंसर क्या होगा 1, और क्लोरीन के कितने एटम है तो आपका आंसर क्या होगा 3। आई बात समझ में? इस तरह से आपको यहां पर एल्यूमिनियम ऐसे लिखना है, क्लोरीन के 3 एटम हैं तो क्लोरीन ऐसे लिख देना है, ठीक है ना। और दोबारा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखना है, कितना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 2 8 3, इसके लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है तो 3, तो 3 यहां पर क्रॉस बना देना है। अब क्लोरीन के लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है 7, तो यहां पर आप 7 जो है डॉट ऐसे बना दो, 6 और या एक 7, यहां पर सब जगह ऐसे ही करना है, 7 डॉट मैंने बना दिया है, राइट।
ऐसे। अब देखिए ऑक्टेट पूरा करने के लिए क्या करेगा, वन इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ चला गया, और ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ चला जाएगा, इस क्लोरीन के पास, और ये वाला इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाएगा, तो इस क्लोरीन के पास। इसके पास जो थ्री एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन थे, तो ये तीनों का तीनों इसने वन वन इलेक्ट्रॉन करके तीनों क्लोरीन को दे दिया, और क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, वो ती, तीनों जो है ना क्लोरीन ये सेटिस्फाई हो गए, क्योंकि सबके लास्ट वाले शेल के अंदर आठ इलेक्ट्रॉन पूरे हो गए हैं, सबका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया है। इसके बाद यहां ध्यान से देखिए, यहां पर कैसे मैं प्लस और माइनस चार्ज लिख रहा हूं, ये बहुत अच्छे से आप देखिए। एल्यूमिनियम जो है, मैं आपसे पूछूं कितना इलेक्ट्रॉन इसने लूज करा है, तो थ्री इलेक्ट्रॉन, इस कारण से एक चार्ज डेवलप हो जाएगा that is A L plus three. आ रहा समझ में? उसके बाद ध्यान से देखिए, यहां पर क्लोरीन है ना, इसके पास अपने कितने इलेक्ट्रॉन थे, तो सेवन, तो सेवन आपको ऐसे डॉट बना देना है, राइट। और ये जो क्रॉस वाला जो इलेक्ट्रॉन है ये कहां से गया है, तो वो एल्यूमिनियम से क्लोरीन के पास गया है, तो वो आप ऐसे क्रॉस बना के इंडिकेट करना, राइट। अब ऐसे ऐसे कितने क्लोरीन के एटम है, वन टू थ्री, तो यहां पर आप थ्री लिख दो। और अगर आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछूं कि एक क्लोरीन के एटम ने कितना इलेक्ट्रॉन गेन करा है, तो आपका आंसर क्या होगा, वन इलेक्ट्रॉन गेन करा है। इस कारण से यहां पर चार्ज क्या डेवलप हो जाएगा, माइनस। हमेशा याद रखना, जो पॉजिटिव वाला जो आयन है और जो नेगेटिव वाला आयन है, दोनों का जो प्लस और माइनस चार्ज का जो टोटल चार्ज है ना वो सेम होगा। जैसे यहाँ पर क्या है, प्लस थ्री, यहाँ पर थ्री इंटू वन नेगेटिव, इसको अगर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री। तो ये दोनों एक दूसरे से क्या हो जाएंगे, कैंसिल। और उसके लास्ट में फिर आप ऐसे लिख देना A L C L three. इस तरह से हमने जो है Aluminium chloride का electron dot structure draw कर लिया है। उम्मीद है मेरी ये बहुत छोटी सी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। ऐसे आने वाले दिनों में कुछ और कंपाउंड का मैं electron dot structure draw करके दिखाने वाला हूं। आप मेरे साथ ऐसे ही बने रहें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें और अपने फ्रेंड के बीच में शेयर करें ताकि अधिक से अधिक बच्चों को इन वीडियोस का फायदा मिल सके। Thanks a lot for watching. Thank you.